मित्रों, योगी आदित्यनाथ की सरकार ने एक आदेश दिया और आदेश ये दिया कि कांवड़ यात्रा का जो रूट है वहाँ पे सभी जो सब्ज़ी और फल वाले हैं या जो खाना वाले हैं, भोजनालय हैं, उन सभी पर उनका जो असली नाम है मालिक का वो लगेगा। अब इसको लेकर के कांग्रेस पार्टी के जो वकील हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट में इस मुद्दे को उठा रहे थे, अभिषेक मनु सिंघवी, उनकी तरफ से अदालत में ये झूठा बयान दिया गया, एक भ्रम फैलाया गया कि दरअसल ये जो किया जा रहा है योगी सरकार की तरफ से, ये मुसलमानों के साथ-साथ जो दलित हैं उनके बायकॉट के लिए भी है। तो बिल्कुल इसी लाइन को पकड़ते हुए समाजवादी पार्टी के एक प्रवक्ता ने भी जब ऐसे ही एक बात की और ये कहा कि ये तो जो है इससे दलितों को, को जो है अलग किया जाएगा, तो उसको लेकर के जब फजील मियाँ वहाँ कोई बैठे हुए थे, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता के साथ साथ वो भी बैठे हुए थे, जब इन लोगों ने इस तरह की बातें की तो इसके बाद अमिताभ अग्निहोत्री ने जिस तरह से इनको पूरा इतिहास समझाया कि कैसे जो इस्लाम है वहाँ पे जो पसमानदा हैं, जो कि भारत के जुलाहे हैं या जो गरीब मुसलमान हैं, उनका शोषण किस तरह से जो अशफाक मुसलमान हैं वो कर रहे हैं और किस तरह से जो है मस्जिदों पर एकाधिकार बना रखा है, इसको लेकर के जिस तरह से उन्होंने धुला है, तबीयत से धुला है, वो बहुत ज़बरदस्त तगड़ी धुलाई और लड़ाई हुई है। तो देखते हैं ज़रा कि क्या कहा है अमिताभ अग्निहोत्री ने और इसके बाद ज़रा इस पर एक चर्चा भी करेंगे।
बात कहूँगा, याद आ गई अचानक से। बुखारा से आया परिवार, क्या? बाबर के समय, मस्जिद के लिए। वही आज तक मस्जिद का खुद मुख्तार है। किसी जुलाहे को, किसी मोची को बना दिया होता सरवरा मस्जिद का? नहीं ना, जामा मस्जिद की बात कह रहा हूँ। वो तो भारत के भी नहीं है, बुखारा से आए थे। अजमेर, सलीम चिश्ती की दरगाह के कौन लोग हैं सरवरा? कौन लोग हैं उसके केयरटेकर? कोई पसमानदा है? मुँह पर ताले लग जाएँगे। कोई पसमानदा है? कोई दलित है? मुसलमानों का कोई पिछड़ा मुसलमान है वहाँ? नहीं। कोई अंसारी है वहाँ? नहीं। क्यों नहीं है? हमको मालूम है जन्नत की हकीकत क्या है दोस्त। आप नहीं बोल पाओगे, मैं तो बोल ही देता हूँ, आप जानते हो मुझे। निजामुद्दीन औलिया की दरगाह, कौन लोग हैं खादिम? किनके वंशज हैं खादिम? और आप हिंदू धर्म पर बार बार सवाल उठा देते हो कि ऐसा नहीं हो रहा जी, मंदिर में वैसा नहीं हो रहा जी। अरे वहाँ तो देख लो दादा, आपने तो देशी नहीं रखा, विदेशी आदमी चला रहे हैं उसी वंशज को।
क्यों? जुलाहे नहीं है आपके यहाँ, गड़रिया नहीं है। हिंदू में जितनी जातियाँ हैं, उसमें से दस ही पंद्रह परसेंट कम होंगी, उतनी तो मुसलमानों में भी जातियाँ हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आरक्षण के समय आप लोगों ने उस बात को माना है और इसी आधार पर आपको ओबीसी में इंक्लूड किया गया है, आपकी जाति, उन जातियों को। मैं उन जातियों को ढूंढता हूँ जिनको एक शब्द दिया गया पसमानदा। मैं उनकी जातियों को, लोगों को ढूंढता हूँ कि ये जामा मस्जिद के इमाम कब होंगे, ये भोपाल की मस्जिद के इमाम कब होंगे, ये चिश्ती परिवार को के जगह अब अजमेर शरीफ में इनकी, इनको मुख्य भूमिका कब मिलेगी? कोई उत्तर नहीं मिलता मुझे, कोई उत्तर नहीं मिलता मित्र। क्यों? अंसारी को नहीं हो, हो सकता, कुरैशी नहीं हो सकता, नहीं होने देंगे आप। और आप बता रहे हो कि दलितों के साथ ऐसा हो रहा, दलितों के साथ वैसा हो रहा। ये कीचड़ उछालने का काम बंद करिए देश में, नहीं तो हमको बता दीजिए। मैं तीन बड़े नाम ले दिए, अजमेर शरीफ, निजामुद्दीन दरगाह और जामा मस्जिद। सुनहरी मस्जिद भी ले लीजिए, चलिए वो भी जोड़ लीजिए। विजय राठी जी, बहुत कठिन काम है, ये सवाल बहुत तीखे हैं, इनका उत्तर नहीं मिलता। और भारत के मुसलमान की पचानवे फ़ीसदी आबादी किसकी है रावत साहब? पसमानदा की। क्या? लेकिन राज कौन कर रहा है? और एक और बात बता दूँ विजय राठी जी, ये भी मुझे एक पसमानदा आए थे, वो बता गए थे, आजादी से आज तक जितने so called super secular, ultra secular, pro max secular नेता हुए, उन्होंने मुस्लिम भागीदारी के नाम पर मालूम क्या किया? नब्बे फ़ीसदी मुसलमानों की आबादी वाले को मिला बारह परसेंट और अठासी परसेंट मलाई किसको मिली? जो दस परसेंट थे मुसलमानों में। कर लो बात विजय जी, किदवई और खुर्शीद, क्या जुलाहा तो बाहर ही रह गया, उसको दो लाठी मार के भगा दिया, बोले तुम बनोगे एमएलए। वो आंकड़ा हमें सब पूरी स्टडी दे गए थे, मैं नाम विस्मृत कर रहा हूं, काफी काम उन्होंने किया, बिहार के थे, लालू जी की पार्टी में। अली अनवर, अली अनवर साहब, यस याद आ गया, अली अनवर साहब मेरे दोस्त हैं। मेरी आँख से आँसू आ गए कि जो हिंदुस्तान का मुसलमान है उसको कुछ नहीं मिला। दस फीसदी जिनका रंग सब शफाक है, सफ़ेद है, वो किदवई हैं, वो खुर्शीद हैं, वो चिश्ती हैं, वो खान है, बस उन्हीं के बीच में बट गई सारी सेकुलरिज्म की मिठाई। ये ठीक नहीं नहीं, ये ठीक नहीं। आपको तो पता है मैं नाम लेना नहीं चाहता, लेकिन आप लोग ऐसा विषय ले जाते हैं। रामपुर में मिक्की मियाँ और आज़म खान कौन है? पसमानदा है। पचास साल मिक्की मियाँ ने राज, उनके परिवार ने राज किया और बाकी चालीस साल आज़म खान ने राज किया। जेल तो आप गए। जो वहाँ बुनकर है, कसाई है, गड़रिया है, बढ़ई है मुसलमान, वो कहाँ एमपी एमएलए मंत्री बनाए? मुझे बताइए ना। तब ये कहिए कि हिंदुओं ने ये नहीं किया और वो नहीं किया और दलित के साथ नहीं ऐसा और वैसा, उनको यहाँ नहीं जाने दिया वहाँ। आप बताइए ना, नब्बे फ़ीसदी मुस्लिम आबादी उपेक्षित क्यों? मैं तो भाजपा की सरकार से भी कहूँगा, मुस्लिमों में जो उपेक्षित आबादी है, ये भारत मूल के मुस्लिम हैं, इनके साथ खड़ा होना चाहिए। लेकिन सारी सत्ता और ताकत उन दस प्रतिशत के पास। अब आ जाते हैं इस बात पर एक टिप्पणी करूँगा। विजय भाई, फजील भाई, ये अगर ऐसा होता कि एक्स नाम बताएगा वाई को छूट, तो मैं पहला व्यक्ति होता जो इतनी ही मुखरता से इसकी आलोचना करता। लेकिन संसद का कानून, उत्तर प्रदेश की विधानसभा का कानून, वो अगर लागू हो रहा है तो उस पर मैं आलोचना नहीं स्वीकार कर सकता। कानून समाप्त कर दीजिए ना। न मनमोहन सिंह बना के गए थे कानून और मुलायम सिंह बना के गए थे, वो कम समझदार थे क्या नेताजी? ये तर्क ठीक नहीं। और इसको जो लोग सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे इधर वाले चाहे उधर वाले, वो लोग देश के साथ ठीक नहीं कर रहे, अच्छा नहीं कर रहे। इसका संप्रदाय से कोई लेने देना नहीं। एच एस रावत को भी नाम लिखना है, फजील अहमद को भी नाम लिखना है, क्या समस्या है? क्या समस्या है? कोई सरकार माई की लाल विजय राठी जी, इस भ्रम, इस भाई को भी निकालिए। कोई सरकार किसी की रहे, आपकी हो चाहे भाजपा की रहे चाहे आगे, अगले किसी की आए, ये तय नहीं कर सकती कि बाज़ार में कौन किससे क्या खरीदे। निश्चिंत रहिए। क्या जिसका व्यवहार अच्छा होगा, जिसका सामान अच्छा होगा, वो बिकेगा। और आप लोगों ने जो फॉल्स नैरेटिव तय किया उस पर दो नाम लूँगा, हालाँकि नाम लेना नहीं चाहिए लेकिन लूँगा। दिल्ली में करीम, उसके यहाँ कभी कोई झगड़ा ही नहीं हुआ।
और करीम के ग्राहकों में मेरे ख्याल से सत्तर परसेंट तो हिंदू है। नहीं, आपको भी पता होगा। नॉनवेज खाने वाला जब भी दिल्ली आता है, कहता भाई एक बार करीम क्या जाना है। नाज फूड्स देश भर में है, कभी कोई झगड़ा ही नहीं हुआ। पहचान छुपाइए नहीं, पहचान छुपाएँगे तो विवाद होगा, संकट होगा, वैमनस्यता बढ़ेगी। हिंदू भी पहचान लिखे और मुस्लिम भी पहचान लिखे, और इसको इस थेतरई में मत घसीटिए कि उस कंपनी में न, अब तिवारी या कपूर डायरेक्टर हैं और वो गोश्त बेच रही है। उस कंपनी पर भी यही नियम लागू है कि तिवारी जी का नाम लाइसेंस के साथ वहाँ चस्पा होना चाहिए और होगा, लिख लीजिए। इतना मूर्ख कोई नहीं भाई साहब, वही तो कानून सबके लिए बराबर है। हाँ, नाम की बात जो फजील साहब ने कही थी, मैंने उसमें स्पष्टीकरण दिया था, मैंने निवेदन किया था, आप अपनी दुकान का नाम कुछ भी रखिए, योगी आदित्यनाथ की सरकार नहीं रोक सकती। विजय राठी साहब, लेकिन उस दुकान का मालिक कौन है ये लिखना पड़ेगा। इसमें क्या समस्या है? आप गणपति ढाबा रखना चाहते हैं, नाम रखिए, लेकिन ये लिखिए कि प्रोपराइटर शफीक, ठीक है, फिर कानून आपको बाधित नहीं कर सकता। लेकिन गणपति ढाबा प्रोपराइटर नील, ये नहीं चलेगा। और एक बात करके समाप्त करूँगा, जब हम लोग छोटे थे, फजील भाई भी इस बात को ध्यान से सुनेंगे, जब हम लोग छोटे थे तो देखते थे कि हलाल और झटका का मामला केवल मीट तक था। विजय राठी जी, क्या आजकल मैं देख रहा हूँ फ्लैट तक हलाल और वैसे होने लगे, क्या ये हलाल फ्लैट है क्या? बताइए, फ्लैट तक हलाल हो गया, क्या कर रहे हो भैया? हम तो मीट का ही जानते थे, नहीं हलाल और झटका, अब फ्लैट तक हलाल हो रहा है। ये हलाल सर्टिफिकेशन की दुकान क्यों क्यों घूम रही थी सब जगह? वो तो बाद में जब सख्ती की राज्य सरकार ने तो मामला बंद समझ में आया। दुनिया भर में बोले जी हलाल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर टूथपेस्ट बनाओ और चाहे बिस्कुट बनाओ और चाहे जूता बनाओ। अजब हाल है भाई। आप अपनी धार्मिक शुचिता के लिए, स्वच्छता के लिए, मर्यादा के लिए इतना सतर्क हैं, इतना एडामेंट हैं, तो दूसरा भी है तो क्या दिक्कत है? बाजार का अर्थ है पहचान सामने रखिए, ग्राहक को तय करने दीजिए, वो अशफाक के ढाबे पे खाना खाएगा या राम कुमार के ढाबे पर खाना खाएगा। इसमें ना सरकार का ज़ोर चलना चाहिए, ना हमारा आपका ज़ोर चलना चाहिए। जनता को तय करने दीजिए। धन्यवाद।
दरअसल मित्रों, ये सारी की सारी बातें जो कि अमिताभ अग्निहोत्री बता रहे थे, तो उनको अनुभव बहुत है और उनकी मुलाकातें होती हैं। तो पसमांदा समाज के एक नेता से जब उन्होंने मुलाकात की तो उन्होंने जो पसमांदा समाज के नेता थे, उन्होंने जो पसमांदा मुसलमान होते हैं, उन्होंने जब अपना पूरा दुख बताया तो उसी दुख को यहाँ पे अमिताभ अग्निहोत्री ने शेयर किया। लेकिन देखिए, अमिताभ अग्निहोत्री चूँकि एक न्यूज़ चैनल में एंकर हैं और उनकी कुछ सीमाएं हैं, बहुत सारी बातें उनके मन में होती होंगी, शायद वो बोल नहीं सकते होंगे। लेकिन मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ जो कि वो नहीं बोल सकते, वो ये है कि दरअसल पसमांदा मुसलमान हो या फिर अशफाक मुसलमान हो, कोई भी मुसलमान हो, उसके साथ समस्या दरअसल ये हो जाती है कि उसकी जो धार्मिक पुस्तक है वो उसको ये बताती है कि तुमको जन्नत में जाना है और जन्नत में सब कुछ ऐशो आराम, वहाँ पे सब कुछ मिलेगा। तो उसमें क्या है कि फिर वो जो सुनहरी मस्जिद और अजमेर की दरगाह और जामा मस्जिद का जो ऊपर का जो पद है मांग रहे हैं इमाम का, चिश्ती का, उस पद की कोई की वैल्यू ही नहीं रहती। वो ये दिखाते हैं कि तुम यहाँ पे इस्लाम की सेवा करो, काफिरों को परेशान करो तो तुमको वहाँ पे जन्नत मिलेगी। और उस जन्नत के सामने पसमानदा मुसलमान सब कुछ भूल जाता है। और यही वजह है मित्रों कि वो ज़िंदगी भर जो है वो पंचर बना करके भी अपनी ज़िंदगी निकाल सकता है और इस उम्मीद में निकाल सकता है कि अगले जो है कि जब मृत्यु हो जाएगी तो हमको वहाँ पे जन्नत मिलेगी। तो कुछ भी बातें ऐसी होती जो हमें समझनी होंगी, तो मैंने यहाँ पे आपको और विस्तार से बताई। तो मतलब वीडियो कैसा लगा आपको, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ में यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर दिख रहा होगा, इस मोबाइल नंबर को सेव करके इस पर एक मिस्ड कॉल कर देंगे तो आपको मेरे व्हाट्सअप लिंक मिलना शुरू हो जाएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।